Hey guys, good morning and welcome back my channel educational rkpoint। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिहार b. Ed की ऑलरेडी current affairs चल रही है। पार्ट वन हम ऑलरेडी करा चुके हैं जिसमें 29 थे। अब 29 टू 50 यानी कि मॉक टेस्ट वन आपका खत्म हुआ। फिर मॉक टेस्ट हम प्रैक्टिस टोटल आपको छः कराएंगे और छः में 50 क्वेश्चन यानी कि 300 क्वेश्चन की ये सीरीज होगी। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और डेली क्लास जरूर किया कीजिए। तो आइए, कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में मनाए जा मनाए गए भागीरथी जयंती के अवसर पर बिहार के किस व्यक्ति को भागीरथी श्री सम्मान से सम्मानित किया गया? एक मिनट, चलिए, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग। एक्चुअली वो क्या था कि आपका सीरीज थोड़ा ब्रेक हो गया था। 1700 एकड़ में फैले बिहार के सबसे बड़े टेक्सटाइल पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? फटाफट बताइए। ओके, तो 1700 टेक्सटाइल बेतिया पश्चिम चंपारण में किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ई भंडारण व्यवस्था को लागू करने वाला पहला राज्य बना है? ई भंडारण, तो ई भंडारण बिहार करेगा। कौन करेगा? तो बिहार। किस राज्य सरकार ने हाल ही में हर पंचायत में मरीजों की स्वास्थ्य जांच को लेकर पैथोलॉजी का पैथोलॉजी केंद्र खोलने का, यानी पैथोलॉजी आप समझ रहे होंगे जहां पे आप ब्लड, जो ब्लड जांच सिस्टम होती है वहां पे आप जाते हो। बताइए कौन सा राज्य? जाहिर सी बात है कि हम बिहार की बात कर रहे हैं तो आंसर क्या होगा? तो बिहार ही होगा। बिहार टेक्सटाइल लेदर पॉलिसी के संबंध में 2022 में कौन सा कथन सत्य है? तो चलिए, लेदर टेक्सटाइल्स के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें सभी सत्य है। इसके तहत यहाँ पे देखिए, तहत संयंत्र के लिए 15% का अनु-, अनुदान दिया जाएगा, अधिकतम 10 करोड़ तक होगा। उद्योग में कार्यरत कर्मचारियों को 5,000 रुपये प्रति दर से 5 वर्षों के लिए अनुदान दिया जाएगा। निर्यात से संबंधित 30% परिवहन सब्सिडी दी जाएगी। इसके तहत 5 साल माल ढुलाई पर 10 लाख रुपए प्रतिवर्ष अनुदान दिया जाएगा। यानी कि सभी आंसर। हरियाणा में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का संबंध में कौन सा सत्य है? तो आंसर्स है सारे के सारे सत्य है। तो आंसर्स है कैमूर जिले के शुभम कुमार ने कुश्ती प्रतियोगिता में क्या क्या जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। जहानाबाद के भोला भोलातन भोला कुमार ने भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक जीता है। बिहार के एक स्वर्ण एवं एक कांस्य पदक जीतकर तालिका में 28वां स्थान प्राप्त किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा जरूरतमंदों को एवं असहाय लोगों के लिए किस जिले में निर्मित अमर प्रेम का लोकार्पण किया गया? तो पटना जिले में अमर प्रेम का लोकार्पण किया गया। हाल ही में गंगा नदी गंगा नदी के किस जिले में देश का सबसे लंबा स्टील ब्रिज बनकर तैयार हो गया है? तो ये है पटना। सबसे लंबा कौन सा स्टील ब्रिज, याद रखिए कहाँ का, तो किस जिले में, देश का सबसे लंबा। तो ये आपका क्वेश्चन यूनिवर्सली भी आ सकता है। बिहार में कृषि चौथा बिहार में चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू हुआ?
तो आंसर एक अप्रैल 2023 में। चलिए, कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में मनाए गए भारतीय जयंती के अवसर पर बिहार के किस व्यक्ति को भागीरथ श्री सम्मान से सम्मानित किया गया? तो वो है तत्कालीन उप मुख्यमंत्री रेणु देवी, जो बनी थी। हाल ही में बिहार के गिद्धेश्वर पर्वत पर प्राचीन शिलाचित्र पाए गए। गिद्धेश्वर पर्वत बिहार के किस जिले में है? तो गिद्धेश्वर पर्वत बिहार के जमुई जिले में है। बिहार में कहाँ पर एसटीएफ का ट्रेनिंग सेंटर बनकर तैयार हो गया, जहां पर बिहार पुलिस के जवानों को कमांडो की ट्रेनिंग दी जाएगी? तो बोध गया में कमांडो का ट्रेनिंग दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? जाति जनगणना, जाति आधारित जनगणना करने वाला महाराष्ट्र के बाद बिहार दूसरा राज्य है। बिहार में नब्बे वर्षों के बाद जाति आधारित जनगणना की जा रही है। बिहार सरकार 500 करोड़ रुपए खर्च करेंगे और मई 2023 तक इस सर्वे को पूरा किया जाएगा। 41 बताइए। तो आंसर इज सी, वन और टू तो तीनों सही है। बिल्कुल, दूसरी बार महाराष्ट्र के बाद बिहार में किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो दोनों सही है। बिहार सरकार उद्योग के लिए एमएसएमई सेक्टर को बेहतरीन प्रदर्शन के नेशनल एमएसएमई अवार्ड प्राप्त हुआ है। उड़ीसा के बाद बिहार ने एमएसएमई सेक्टर देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। उत्तरी कोयला जलाशय योजना के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो सभी सत्य हैं। इस योजना में बिहार को 1.12 लाख हेक्टेयर सिंचाई क्षमता का विकास होगा। बावन साल बाद पक्षपात एवं महत्वाकांक्षी परियोजना निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। मंडल डैम का परियोजना का भाग है। आप एक काम कीजिए, गूगल से इसको सर्च कीजिएगा कि मंडल डैम कहाँ है, ठीक है, किस नदी पर बना हुआ है, तो आप नीचे कमेंट में जरूर लिखें। उत्तरी कोयल सोन की सहायक नदी है। निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए मुरली मनोहर श्रीवास्तव को India book of the record के अवार्ड से नवाजा गया? तो सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, याद रखिएगा कि बिस्मिल्लाह खान क्या थे, तो सहनाई वादक थे। पटना के पाटलिपुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित सातवें जूनियर रग्बी चैंपियनशिप में किस राज्य के बालिका और बालक वर्ग ने खिताब जीता है? तो बिहार की बात यहाँ पे बिहार है तो जाहिर सी बात है बिहार ही होगा। हाल ही में बिहार के किन जिलों में धूम्रपान मुक्त जिला घोषित होने पर राज्य स्तरीय सम्मान समारोह, यानी कि धूम्रपान सिगरेट वहाँ कोई नहीं पीता है, बीड़ी कोई नहीं पीता है, तो धूम्रपान मुक्त हुआ। फोर्टी सिक्स बताइए। तो मुजफ्फरपुर, सीतामती, सीतामढ़ी एवं शिवहर। हाल ही में चर्चा में रही खगड़िया जिले की श्रेया त्यागी का संबंध किस क्षेत्र से है? श्रेया त्यागी।
तो इनका संबंध है योग कला। किससे है? तो योग कला। दो सौ इकसठ करोड़ रुपए की लागत बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा राज्य का सबसे बड़ा परीक्षा भवन कहाँ बनाया जा रहा है, जिसमें 2500 बच्चे की क्षम, बच्चे एक साथ परीक्षा दे सकते हैं? तो पटना। नेक्स्ट, किस रेल मंडल ने क्षेत्र के न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से ढाका के बीच में चलने वाली मिताली एक्सप्रेस का परिचालन जून से 2022 से किया गया है? तो आंसर इज कटिहार मंडल। पटना में आयोजित नौवीं सीनियर स्टार राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता के महिला वर्ग में बिहार की टीम ने किस राज्य को हराकर पहली बार नेशनल चैंपियनशिप जीता है? तो आंसर इज 15 का बी। क्या हो जाएगा? तो 15 का बी। इसी के साथ प्रैक्टिस सेट वन खत्म हुआ। अब हम प्रैक्टिस सेट टू करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, नए वीडियो के साथ। Thank you for watching us my channel.